सफेद, शान, वास्ट, विविट, पर्फ जैसी सफेद रेत को छूलो Welcome to धोर्डो नमस्कार भारत, ये है गुजरात का जियोग्राफिकल वन्र, सदियों पहले कच्चक शेत्र का एक हिस्सा समुंदर के अंदर था फिर कुछ ऐसे जियोलोजिकल चेंजिस हुए जिसके कारण समुंदर से एक विशाल सफेद रण का जन्म हुआ और आज इस सफेद रण में हम बिखराएंगे योग के अनेकों रण भारत की आजादी के अम्रित महोत्सव के अवसर पर गुजरात के 75 स्थानों पर होगा योग जुडेंगे लाखों लोग आप भी योग करें, फिट रहें आज हम सब योगी यहां आए है एक बहुत ही खुबसूरत और important message के साथ, so let's do it उश्ट्रासन यह आसन हमारे गले, पेट और पैरों की फिटनिस के लिए काफी सही है गरुडासन हमारे पैरों की muscles को strong और flexible बनाता है और laziness को दूर भगाता है एक पाद अदो मुख श्वानासन यह आसन हाथ, पैर और कमर से excess fat को कम करता है और बोड़ी को फटी यानि ठकावट नहीं होने देता क्या छोटे बचों को भी योग करना चाहिए जी हाँ, आर साल की उम्र में योगा शुरू करना वो सबसे best रहता है क्योंकि तब बच्चों का बोड़ी अच्छे से develop हो रहा होता है कच की धर्ती सूखी जरूर है, पर करुणा से भीगी हुई है कहा जाता है कि यहां एक महापुरुष दादा मेकरण हुआ करते थे जो रण में भटक जाने वालों को पानी भी पिलाते थे और सही रास्ता दिखाते थे कच आयें तो लखपत फोर्ट, काला डुंगर, नारायन सरोवर, धोला वीरा, स्प्राग महल, आईना महल, कच म्यूजियम और श्यामजी कृष्ण वर्मा मेमोरियल घूमना ना भूले कच में हर साल रानुट सब होता है जो विंटर्स में तीन महने के लिए चलता है कभी मौका मिले, तो इस रण में पूनम की रात आईए आप भी बोल उठेंगे, कच नहीं देखा, तो कुछ नहीं देखा, खुश रहें, योग करें, फिट रहें, जैहिन कर दो दो